नमस्कार दोस्तों अगर आपने अब तक मेरा यूटूब चानल सब्स्राइब नहीं किया है तो कुरुपया सब्स्राइब वाले रेड बटन पे क्लिक कीजिए और नए वीडियो की जानकारी पाने के लिए घंटी वाले यानि बेल वाले आइकाउन पे क्लिक कीजिए जिससे आप चार प्रकार की संख्याइं पढ़ चुके हैं जिन में सबसे पहले आती है प्राकृतिक संख्या जाने की नैच्रल नंबर्स और सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है एक और यह एक से शुरू होती है और इसका अंत नहीं होता और यह बढ़ती जाती है इसी प्र चुनिय से शुरूँ होती है, और इसका भी अंद नहीं होता। इसके बाद तिस्रे प्रकार की संख्याएं और इन सब के बात आती है प्रीमेर संख्या अब हम जानेंगे कि寂गे क्प्रीमेर संख्या क्या होती है इसमें किस परकार की संख्याओं को शामिल किया गया है अब मैं आपको एक उधारन देती हूँ मान लीजिए आपके पास 500 रुपए थे और आपको बोला गया कि आपको इन 500 रुपए को तीन बच्चों में बाटना है तो आप कैसे बाटोगे अब जैसे तीन के पास कितने हैं 500 तो एक को कितने दो गया 500 बटा तीन अब जब इस परकार की संख्याओं हमारे सामने आती हैं तो इनको ना हम प्राकृतिक में शामिल किये थे ना पूरनाग में और ना ही पूरन संख्या में तो इस प्रकाल्प की संख्या को हम प्रीमियर में शामिल करते हैं आईए अब जानते हैं प्रीमियर संख्या होती क्या हैं आईए देखते हैं इसकी प्रवभाशा शब्रीमियर मतलब की रैशनल प्रीमियर का मतलब रैशनल होता है कि उत्पति पद अनुपात जेशों से हुई है इसलिए ऐसी संख्या जिसे अनुपात के रूप में लिखा जा सकता है उसे प्रीमिय संख्या कहते हैं इस संख्या में P और Q दोनों पुरुणांख हैं तथा Q सुनने के बराबर नहीं हो सकता है जैसे आपने 3 बटा 8, 4 बटा 8, 5 बटा 6 अतियादी जैसी अनेक भिन देखी है सभी भिन प्रीमिय संख्या होती है इसी परकाल 0.5, 2.3, 0.33 अतियादी दशामलव संख्याएं भी प्रीमिय संख्याएं होती है क्योंकि हम इनकों नुपात के रूप में लिख सकते हैं जैसे 0.5 को आप लिख सकते हो 0.5 इजी को सुन पांट बटा 10 होता है इसी प्रकार 2.3 और 0.33 को भी आप लिख सकते हो चलिए अब मैं आप से एक सवाल पूछती हूँ क्या आप बता सकते हो कि हम 4, 5, 6 अतियादी पूरुनाग संख्याओं को परिमियर संख्या कह सकते हैं या नहीं सोचो इस बात को जरा इसका जवाब है हाँ कि जैसे कि आप सब जानते हो कि हम 4 बराबर 4 बटा एक लिख सकते हैं इसलिए सब भी पूरुनाग संख्याओं परिमियर संख्याओं होती हैं अब परिभाशा से आप देख सकते हो कि 4 भी एक पूरुनाग है और 1 भी एक पूरुनाग है इसलिए P बटा Q एक परिमियर संख्या है 4 बटा एक एक परिमियर संख्या है इसलिए हम कह सकते हैं इसी प्रकार प्राक्रितिक और फूरन संख्याओं को भी प्रीमियर संख्या बोला जा सकता है जैसे अब यहाँ पे P बटा Q है P को अंश कहते हैं और Q को हर कहते हैं उपर वाली संख्या को अंश कहते हैं, और नीचे वाली संख्या को हर कहते हैं, अब यहां देखिए, जैसे यहां पे चार बटा तीन दिया गया है, यहां पे चार भी धनात्मक है, और तीन भी धनात्मक है, अंश और हर दोनों हर धनात्मक है, इसलिए इनका भाग भी धनात् और इसलिए इनका भाग रिनात्मक होगा अंश और हर मेंसे अगर कोई भी एक रिनात्मक है और एक धनात्मक है तो इनका भाग हमेशा रिनात्मक होगा जैसे कि यहां पर देख सकते हैं यहां पर अंश हमारा धनात्मक है और हर रिनात्मक और इनका भाग रिनात्मक है और इस किसी परकार अगर एक और ले लो जहां पर हमारा चार बटा तीन अगर हमारा अंश भी लिनात्मक हो और हर भी लिनात्मक हो तो क्या होगा तो इनका भाब धनात्मक होगा चलिए अब आपने ये तो पढ़ लिया कि परिमिय संख्याएं होती क्या है और उनमें किस परकार की संख्याएं शामिल की जाती है और अब हम पढ़ेंगे संख्या रेखा जैसे कि आपने पीछे पढ़ा था कि संख्या रेखा पर पूरणांक संख्याओं को हम कैसे दिखाते हैं जैसे यहां पर हमारे पास है ये संख्या रिखा यहां future हमने सभी पूर्ण को दिखाया है और भी आगे होंगी पर हमने इतना ही दिखाया है यहां पर शुन्य है इसमें इतनी संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं हैं और यह यहां से लेके आगे तक पूरण संख्याएं हैं और इस यहां से लेके आगे तक सभी कौनसी हैं पूरुनांग और अब हम देखेंगे कि जैसे हमने संख्या रेखा पर पूरुनांग को दिखाया है ऐसे हम क्या हम प्रिमियर संख्या को दिखा सकते हैं चलिए अब हम देखते हैं कि संख्या रेखा पर प्रिमियर संख्या वह हम कैसे दिखा सकते हैं जैसे हमने पीछे देखा था कि शुन्य और दो के बीच में जैसे एक आता है मतलब जैसे दो पुर्णांगों के बीच में एक पुर्णांग आता है इसी प्रकार यहां पर हम देखेंगे कि शूनिय और एक के बीच में क्या आता है तब इनके बीच में हम क्या इनके बीच में प्रेमियर संख्याई आ सकती है और नहीं कैसे लिखेंगे जैसे हम जानते हैं कि अगर हम जिरो और एक के बीच में आधा मतलब एक बटा दो को हम लिख सकते हैं कैसे लिख सकते हैं एक बटा दो एक से छोटा है और शुनिय से बड़ा इस परकार हम सोच सकते हैं कि एक बटा दो जीरो और एक के बीच में आएगा इसलिए हमने यहाँ पे इसे यहाँ पे दिखाया है और इसी परकार यहां पर आप देख सकते हैं इन्होंने लिखा है 0 बटा 2, 0 बटा 4, 0 बटा 8 यह सब प्रीमियर संख्याए हैं यहां पर हमारा अंच 0 है और हर 2 और यह दोनों पुरणांख हैं इसलिए यह भी एक प्रीमियर संख्या है और 6 बटा 2, यह भी बराबर 0 के 0, 6 बटा 4, यह भी 0 के बराबर है इसी परकार 2 बटा 2, यह एक के बराबर है 4 बटा 4, यह भी एक के बराबर है 8 बटा 8, यह भी एक के बराबर है अब हम देखते हैं कि 6 और 1 के बीच में कितनी प्रिमेर संख्याइं आ सकती है अगर आप हर दो ले रहे हैं और अंश कितने आएंगे उसमें एक बर जीरो आ सकता है अंश मतलब शुन्य आ सकता है एक बर एक आ सकता है और एक बर दो आ सकता है इस प्रकार के तीन प्रिमेर संख्याइं आ सकती है और इसी प्रकार शु हो जैसे यहां पर अगर हमने मान ली जी हर 4 ले लिए चार ले लिए तो इसन और दो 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 और एक बटशार में एकट ड्यों कि दो मेन दो और एक इसी प्रकार आप अगर हर आठ ले लेते हूँ, आठ को हम इस प्रकार दिखाएंगे, जैसे यहाँ पर दिखाया गया है, यह आठ बठा आठ तक जाएगा, तो यहाँ पर कितनी आगई हमारे पास, 9 तरीके की आगई, और यहाँ पर हम 0 बटा 2 और 1 बटा 2 में कितनी प्रकार कि यह वली प्रिमेर संख्या लिख सकते हैं, तीन प्रकार की आगई इसे, इसी प्रकार आप और भी लिख सकते हो, अगर आप नौ ले लो, 9 बटा 9 तक जाएगा वो, और प्रिमेर संख्या, इस प्रकार हम देख सकते हैं, दो पुरणांकों के बीच में एक ही पुरणांक और यहां पर आप देख सकते हो कि दो प्रीमेय संख्याओं में बहुत सी प्रीमेय संख्यां या सकती हैं और इनको कोई भी अंधिया बढ़ा सकते हों और यहां पर बबटा-100 और उनके सब बटा-100 और प्राइध को सवर लतस wandering rock सकते हूं इनके पीच में अब इस तरह कोई भी अन नहीं होगा अब यहां पर भी वही मैंने बताया है कि दो परिमेश संख्याओं के बीच में कितनी परिमेश संख्याओं या सकती है यह मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ असीमित संख्याओं हो सकती है और यह पहले ही देख चुके होगी कैसे हो सकती है इसलिए दो पूर्णांकों के बीच में पूर्णांकों की सीमित संख्याएं होती है अब यह देखिए क्या लिखा है दो पूर्णांकों के बीच में पूर्णांकों की सीमित संख्याएं होती है सीमित मतलब finite जैसे मैंने पीछे ही बताया है कि किनी दो पूर्णांकों में एक जैसे पांच और साथ में छे आता है, एक पूर्णांक आता है पांच और आठ में दो पूर्णांक आते हैं ऐसे, इनकी संख्यां सीमित होती है, मतलब हम उनको count कर सकते हैं, गिन सकते हैं पर दो परिमय संख्याओं के बीच में असीमित परिमय संख्याओं होती हैं मतलब उनको आप नहीं गिन सकते हो वो बढ़ती ही जाएंगी, बहुत जादा होती हैं किन्ही दो के बीच में इस परकार ये किन ही दो प्रिमिय संख्याओं के बीच में असीमित प्रिमिय संख्याओं होती हैं सीमित का मतलब जिने आप गिन सकते हो और असीमित का मतलब जिने आप नहीं गिन सकते हैं इसी के साथ हम आज का यह लेक्चा यहीं पर खतम करते हैं देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद